नमस्कार, मैं हूं लक्ष्मण राय और हमारे साथ इस बार होंगी जाने मानी टैक्स एक्सपर्ट गौरी चड्डा। गौरी, आपका स्वागत है हमारे शो में। गौरी के साथ हम लोग कई सारे मुद्दों पर चर्चा करने वाले हैं। मिसाल के तौर पर हम चर्चा करेंगे किन किन टैक्स पेयर्स को Income tax return भरने की नहीं है जरूरत, शेयर के बिक्री पर Advance Tax का कैसे करें Calculation, और साथ में भी बताएंगे अगर आप अपना GST नंबर सरेंडर करना चाहते हैं तो क्या है इसका तरीका। इन सारे मुद्दों पर बातचीत करेंगे, लेकिन अभी एक मुद्दा जो हर टैक्स पेयर जिसका खास ख्याल रख रहा है वह है Income tax return फाइल करने को लेकर के। अब Income tax return हर किसी को फाइल करना ये कमोबेश ये पता होता है, लेकिन आज हम आपको बताने वाले हैं कुछ ऐसे भी लोग हैं जिनको Income tax return फाइल करने की ज़रूरत नहीं है। आखिर वो लोग कौन हैं जिनको ये राहत के तौर पर देखा जाए, खुशखबरी के तौर पर देखा जाए। गौरी, कौन लोग हैं जिनको Income tax return फाइल करने की ज़रूरत नहीं है?
देखिए लक्ष्मण, वैसे तो अगर हम देखें तो जिनकी इनकम बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट से नीचे है तो उनको तो रिटर्न भरनी नहीं है, प्रोवाइडेड वो बाकी किसी क्लॉज में फॉल नहीं करते। लेकिन अगर हम देखें तो सरकार जो है वो सीनियर सिटीजन्स को काफ़ी चीज़ों में राहत देती है, जैसे उनकी बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट भी ज़्यादा होती है, उनको कुछ डिडक्शंस भी ज़्यादा मिलती हैं और ऐसी कुछ चीज़ें हैं जो सरकार सीनियर सिटीजन्स को ज़्यादा देती है। तो इसमें से एक प्रोविज़न ये है कि अगर आप 75 ईयर्स से ज़्यादा की उम्र के हैं और आपकी इनकम सिर्फ पेंशन और इंटरेस्ट की है, यानी आपको कोई बिजनेस इनकम नहीं हो रही है, आपको एक ही बैंक में पेंशन आती है, उसी बैंक में आपको इंटरेस्ट आता है, आपको और बहुत ज़्यादा बैंक अकाउंट्स में, एक से ज़्यादा बैंक अकाउंट में आपको पेंशन या इंटरेस्ट नहीं आ रहा, तो इस केस में आप सीधा सीधा बैंक जा सकते हैं, चाहे आपकी इनकम कितनी भी हो, इंटरेस्ट इनकम कितनी भी हो, पेंशन कितनी भी हो, सीधा सीधा बैंक जा सकते हैं। वहाँ पे आप सारी डिक्लेरेशन दे सकते हैं कि ये ये आपकी इनकम है, ज़्यादातर चीज़ें बैंक को पता होंगी, उसके अलावा आपकी कौन सी कौन सी डिडक्शंस हैं वो सब कैलकुलेट करके बैंक पूरा टीडीएस आपका काट लेगा और आप समझ लीजिए कि आपकी रिटर्न भर दी गई है। अब आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं है, आपको ऑनलाइन जाके जो रिटर्न भरने का प्रोसेस होता है वो करने की जरूरत नहीं है।
लेकिन इसमें शर्त एक है कि आपका बैंक अकाउंट एक ही होना चाहिए जिसमें आपका पेंशन भी आ रही हो या फिर जो भी आपके सैलरी इनकम जो भी है, और दूसरा आपका इंटरेस्ट भी आ रहा हो। ऐसा अगर मान लिया कि हमने पेंशन अकाउंट मेरा किसी एक बैंक में, दूसरे बैंक में हमारा कोई एफडी से इनकम हो रहा है तो वो इसमें शामिल नहीं होगा।
नहीं, फिर शामिल नहीं होगा, क्योंकि इस केस में तो आप एक बैंक से दूसरे बैंक को लिंक नहीं कर पाएंगे ना, आपको तो एक ही बैंक में अगर आ रहा है, ये आ, सरकार ने ये प्रोविजन लाया ही इसलिए है कि एक ही बैंक हो तो तभी कन्वीनियंट होगा, दो बैंक्स होंगे तो फिर वो चीज़ प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं हो पाएगी, आगे जाके शायद हो जाए।
एक चीज, एक और फाइन प्रिंट आपने बताया कि आपके कोई बिजनेस इनकम नहीं होना चाहिए। मान लीजिए किसी को रेंट से इनकम हो रहा है, जो कि सीनियर सिटीजन को रेंट इनकम एक आम इनकम का जरिया होता है, तब भी वो इसके कैटेगरी में नहीं आएंगे?
नहीं, इसमें आपकी जो पेंशन है और जो इंटरेस्ट है वो वाली इनकम आपकी होनी चाहिए और वो उसी बैंक अकाउंट में आनी चाहिए, तभी आप इसका फायदा उठा सकते हैं। हालांकि बहुत कम लोग होंगे ऐसे जिनको सिर्फ पेंशन और बैंक इंटरेस्ट आता है और एक ही बैंक में आता है, लेकिन जितने भी हैं I think उनको रिटर्न भरने में जो प्रॉब्लम होती है वो अब फेस नहीं करनी पड़ेगी।
बिल्कुल, तो सीनियर सिटीजन के लिए, सीनियर जो सीनियर सिटीजन 75 ईयर से ज़्यादा के हैं उनके लिए एक राहत की खबर कही जा सकती है, लेकिन शर्त उसमें कई सारी इन शर्तों का ख्याल रखिएगा, तभी आप Income Tax return file करने से बच सकते हैं। चलिए अब शुरू करते हैं सवाल जवाब का सिलसिला। सबसे पहले चलते हैं राजस्थान, जहां से नत्थूलाल लोहार जी हमारे साथ फोन लाइन पर जुड़ चुके हैं। नत्थूलाल जी नमस्कार, बताएं टैक्स गुरु क्या आपके लिए कर सकता है?
हाँ सर मेरे मैडम मेरे को नमस्ते मैडम।
नमस्ते।
मैडम मैडम मेरे को ये प्रॉब्लम हो रही है कि एक तो मैं रिटायर रिटायर हुआ थर्टी फर्स्ट जनवरी इक्कीस को,
हम्म
ठीक है।
ठीक है ना। वो तो पीएफ मैंने अभी विड्रॉ किया नवंबर बाईस में, तो किस सेक्शन में इसको ITR में दिखाना है? एक दूसरा, मैं कुछ शेयर की ट्रेडिंग वगैरह कर और लेता बेचता हूँ, तो वो एस एफ टी ट्रांजेक्शन पूरे नहीं आ रहे हैं उसमें ए आई एस में। और तीसरा, मैंने अपने बेटे और बहू को पंद्रह पंद्रह लाख रुपए दोनों को मकान बनाने के लिए दिए थे, वो नेफ्ट और चेक से दिए हैं।
ठीक है, ठीक है,
और मेरे को कौन सा ITR फाइल करना पड़ेगा? मैं पेंशनर हूँ, ई पी एफ ओ की पेंशनर है, अड़तीस सौ रुपये पेंशन आती है।
ठीक है। देखिए, तीनों सवाल का मैं जवाब दे देती हूँ। पहले आपने पूछा पीएफ का जो इंटरेस्ट है, तो जो पीएफ का इंटरेस्ट है वो आप सेक्शन 10 में एग्जेम्प्ट करके दिखाएंगे, ITR में उसका कॉलम आपको दिख जाएगा और आपको उसको अपनी इनकम में ऐड करना है, जिसके ऊपर आपको कोई टैक्स नहीं देना है। दूसरा आपने पूछा कि आपकी एसएफटी ट्रांजैक्शंस में आपकी शेयर ट्रेडिंग की सारी जानकारी नहीं आ रही है, तो देखिए जो एसएफटी ट्रांजैक्शन है उससे आपको कोई, अगर आपकी कम आ रही है एसएफटी ट्रांजैक्शन फिर तो आपको कोई घबराने की बात ही नहीं है, ठीक है। अगर आपकी ज़्यादा आ रही है तो आप एक ग्रीवियंस रेज कर सकते हैं। हालांकि आप नहीं भी करेंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं होगी आगे चल के, क्योंकि एक्चुअल में वो है ही नहीं। तो अगर जैसे कई बार ऐसा होता है कि जैसे किसी ने एक करोड़ का मकान लिया, हस्बैंड वाइफ हैं, दोनों फिफ्टी फिफ्टी के मालिक हैं और एक आप ही के अकाउंट में, आप ही के एसएफटी ट्रांजैक्शन में एक करोड़ रुपए आ गए, तो थोड़ा सा लगता है कि इतना ज़्यादा अमाउंट हमारे में क्यों दिखा रहा है, तो आप वो रेक्टिफाई करा सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तीसरा आपने पूछा कि आपने अपने बेटे और बहू को पंद्रह पंद्रह लाख रुपए दिए हैं, घर बनाने के लिए। तो देखिए, तो आपने अपने बेटे को जो पंद्रह लाख रुपए दिए हैं उस पे तो आप बेसिकली समझ लीजिए कि आपने वो गिफ्ट ही दिया है। अगर आप वो पैसा वापस नहीं लेंगे, अगर लोन के तौर पे लिया है तो अलग बात है, अगर गिफ्ट के तौर पे आपने दिया है तो आपके बेटे को इसके ऊपर कोई टैक्स नहीं देना और आपको तो वैसे ही नहीं देना। तो आप एक गिफ्ट डीड बना लीजिए कि आपने ये पैसा अपने बेटे को गिफ्ट के तौर पे दिया है। लेकिन जहां आपने अपनी डॉटर इन लॉ को गिफ्ट दिया है तो गिफ्ट तो वो भी एग्जेम्प्ट है उनके हैंड्स में, उनको भी उसके ऊपर कोई टैक्स नहीं देना, आपको भी उसके ऊपर कोई टैक्स नहीं देना। लेकिन जब आपकी डॉटर इन लॉ उस पैसे को कहीं इन्वेस्ट करेंगी, अगर तो वो घर बना के उस घर में रह रही हैं तो अलग बात है, लेकिन अगर उस घर को रेंट पे दे देती हैं और उससे इनकम आ रही है तो वो इनकम आपके हैंड्स में टैक्सेबल हो जाएगी, जिसको हम क्लबिंग ऑफ इनकम बोलते हैं। ये डॉटर इन लॉ के केस में होगा, सन के केस में नहीं होगा।
तो नथुलाल जी, उम्मीद करता हूँ तीनों सवालों के जवाब मिल गए होंगे आपको।
एक बेटे को तो दिया पैसा और एक एक बेटे की बहू को पैसा दिया मकान बनाने के लिए।
हाँ जी, तो अगर उससे वो मकान बना के खुद रह रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है, किसी को टैक्स नहीं देना, कुछ भी नहीं देना, वो एक तरह से गिफ्ट हो जाएगी।
और और
आप एक डीड बना लीजिए या ईमेल कर दीजिए या कोई चिट्ठी उनको लिख दीजिए कि ये पैसा मैंने इस आ, दिन इस चेक से या इस एनईएफटी का रेफरेंस नंबर से मैंने ट्रांसफर किया है और ये गिफ्ट के तौर पे किया है।
तो आपके बेटे और आपके बहू को इस पैसे पे कोई भी टैक्स नहीं देना होगा, तो बिल्कुल साफ है। और फिर भी कोई कन्फ्यूज़न हो तो आप आपस में चर्चा करके पूछिएगा टैक्स गुरु के पास, टैक्स गुरु फिर से आपके सवालों को दूर का जवाब देने की कोशिश करेगा। चलिए अब चलते हैं नवी मुंबई, जहां से प्रवीण जी हमारे साथ फोन लाइन पे हैं। प्रवीण जी नमस्कार, क्या सवाल है आपके पास?
जी नमस जी नमस्कार, प्रवीण रत्नबार से बोल रहा हूँ, नवी मुंबई से।
जी।
अ, सर मेरा 2017 से U T I ULIP 15 year plan में एसआईपी चालू है।
हम्म हम्म।
तो अब नए नियम के अनुसार अप्रैल तेईस के बाद जो डेट फंड में इन्वेस्टमेंट है उसमें लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन और इंडेक्सेशन बेनिफिट बंद कर दिया है।
हम्म।
तो मेरा यूटीआई का जो यूलिप मैच्योर होगा तो ये टैक्स फ्री रहेगा अप्रैल तेईस के बाद जो इन्वेस्टमेंट चल रही है या इस पे टैक्स लगेगा?
देखिए, जो आपने इन्वेस्टमेंट्स कट ऑफ डेट से पहले की हैं उसमें आपको इंडेक्सेशन का बेनिफिट भी मिलेगा और अगर वो लॉन्ग टर्म पे जा रहा है तो वो लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन ही माना जाएगा और इंडेक्सेशन तभी मिलेगा। बट अगर कट ऑफ डेट के बाद आपने की है ट्रांजैक्शन तो उसमें आपको ना इंडेक्सेशन मिलेगा अगर लॉन्ग टर्म है, और इसको समझ लीजिए कि आपका वो पूरा का पूरा शॉर्ट टर्म ही मान लिया जाएगा। इसीलिए बहुत लोगों ने कट ऑफ डेट से पहले डेट इंस्ट्रूमेंट्स में काफ़ी इन्वेस्ट किया, जो लोग डेट में जाना चाहते थे, ताकि ये जो इंडेक्सेशन का बेनिफिट है लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन में वो उनको मिल सके। लेकिन आपकी जो परचेजिंग है वो काफ़ी पुरानी है तो उस केस में आपको ये बेनिफिट ज़रूर मिलेगा, लेकिन अब अगर आपको इन्वेस्टमेंट करेंगे उस पर नहीं मिलेगा।
संतुष्ट हैं सवाल के जवाब से? कुछ और कंफ्यूजन आपके अंदर है?
जी सर एक ही रहे कि 2023 के बाद जो एसआईपी चल रही है अप्रैल 23 के बाद उसको भी long term capital gain benefit मिलेगा मुझे?
नहीं, उस पर आपको नहीं मिलेगा। उसमें आपका बेसिकली वो आपकी इन्वेस्टमेंट बाद की डेट की है तो उसमें आपको नहीं मिलेगा इंडेक्सेशन।
उसमें आपको नहीं मिलेगा, ये बिल्कुल साफ है। और फिलहाल वक्त है छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद बताएंगे कंसल्टेंट और प्रोफेशनल के लिए ओल्ड टैक्स रिजीम का चयन करने का एक नया नियम आया है Income Tax डिपार्टमेंट की तरफ से। नियम क्या है और कैसे इसका ख्याल रखना चाहिए, बताएंगे छोटे से ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपका स्वागत है। आप देख रहे हैं टैक्स गुरु और आपके सवालों का जवाब देने के हमारे साथ स्टूडियो में है जानी मानी टैक्स एक्सपर्ट गौरी चड्डा। गौरी, नए tax regime, old tax regime, इसको लेकर के अब जैसे समय नज़दीक आ रहा, लोगों में कौतूहल है क्या करें क्या नहीं करें, तो लोगों ने रिटर्न फाइल करना शुरू भी कर दिया है। तो वित्त मंत्री ने ये कहा था बजट के दौरान कि अब न्यू टैक्स रिजीम आपको चुनना नहीं है, ये बाय डिफ़ॉल्ट आपका माना जाएगा। अगर आप ओल्ड में जाना चाहते तब आपको चुनना है, इसके लिए फॉर्म एक सुझाया था। लेकिन बीच में एक सीबीडीटी की तरफ से, Income Tax डिपार्टमेंट की तरफ से एक नोटिफिकेशन आया जो कंसल्टेंट और प्रोफेशनल्स के लिए हमें लगता है कुछ अलग नियम जारी, क्यों क्या है नियम और उनके लिए किस तरह से उपयोगी है?
देखिए, ऐसा है लक्ष्मण कि इस फाइनेंशियल ईयर जो अब ख़त्म हुआ है और अब हम जिसकी रिटर्न भर रहे हैं जून जुलाई में, तो उस केस में आपका जो न्यू रिजीम है अगर आप उसको सिलेक्ट करते हैं तो आपको फॉर्म टेन आई ई भरना होता है। अगर आपकी बिजनेस इनकम है या जैसे आपने बोला कंसल्टेंट है या प्रोफेशनल है, क्योंकि वो भी बिजनेस इनकम मानी जाती है, तो उस केस में आपको टेन आई ई भरना ज़रूरी है अपनी रिटर्न फाइल करने से पहले। जब आप फॉर्म टेन आई ई भरेंगे आपको एक एक्नॉलेजमेंट नंबर मिलेगा, वो आपको रिटर्न में दिखाना होता है कि ये एक्नॉलेजमेंट नंबर है। लेकिन अब से यानी कि जो फाइनेंशियल ईयर चल रहा है इसमें आपकी डिफ़ॉल्ट रिजीम न्यू रिजीम कर दी गई है। तो अगर अब अगली बार जब जो भी रिटर्न भरेगा, इस फाइनेंशियल ईयर की जो रिटर्न भरेगा अगले साल, उस केस में अगर आपको ओल्ड रिजीम ऑप्ट करनी है तो उस केस में आपको फॉर्म टेन आई ई भरना होगा ओल्ड रिजीम को ऑप्ट करने के लिए, वरना आपका जो न्यू रिजीम है वो बाय डिफॉल्ट आपका सिलेक्ट हो जाएगा।
तो ये जो है ये कंसल्टेंट के लिए, प्रोफेशनल्स के लिए है।
देखिए, जो अभी आप रिटर्न भर रहे हैं, जब आप अपनी रिटर्न भरेंगे और आपकी बिजनेस इनकम है, और ये जो कंसल्टेंट और प्रोफेशनल्स हैं ये बेसिकली बिजनेस इनकम ही मानी जाती है, तो उस केस में अगर आप न्यू रिजीम सिलेक्ट कर रहे हैं तो आपको फॉर्म टेन आई ई भरना ज़रूरी है।
बिजनेस इन
और दूसरी बात यह है कि अगर आपकी बिजनेस इनकम है, यानी कंसल्टेंट, प्रोफेशनल या कोई भी बिजनेस इनकम है, तो आपके पास हर साल स्विच करने का ऑप्शन नहीं है, आप सिर्फ एक बार ऑप्ट आउट कर सकते हैं। जहां तक सैलरीड क्लास की बात है या जिनकी कोई बिजनेस इनकम नहीं है उनकी बात है, वो हर साल स्विच कर सकते हैं, उनके पास उनके ऊपर कोई पाबंदी नहीं है। लेकिन बिजनेस वाले सिर्फ एक बार ऑप्ट आउट कर सकते हैं।
तो इसमें अगर सैलरी वालों के हिसाब से थोड़ा बता दें कि उनके पास by default new tax regime हो गया है, अगर उनको जाना है ओल्ड में तो क्या करना हो, तो उसके लिए कोई फॉर्म अलग से भरना है।
बिल्कुल, अगर अगले साल की हम बात करेंगे तो उनको भी भरना होगा अगर उनको ओल्ड रिजीम में जाना है।
तो अभी कोई चांस है उनके लिए सैलरीड क्लास के लिए कि ओल्ड चुन लिया हो फिर वापस मन करे कि नहीं हमें न्यू में जाना है, रिटर्न फाइल नहीं किए हो तो कोई?
नहीं, देखिए, जैसे आपने डिक्लेरेशन दे दी कंपनी में, आपने बोल दिया कि हम ओल्ड रिजीम में जाना चाहते हैं, आपने अपने डॉक्यूमेंट भी सबमिट कर दिए और आपने जब रिटर्न भरने बैठे आपने देखा कि आपकी न्यू रिजीम बेटर है, तो आप ऑप्ट कर सकते हैं न्यू रिजीम, उसमें कोई दिक्कत नहीं है।
हम्म। अभी भी मौका है।
बिल्कुल बिल्कुल।
वापस चलते हैं सवाल जवाब के सिलसिले पर चलते हैं दिल्ली, जहां से विशाल जैन साहब का सवाल आया है। ईमेल के जरिए सवाल भेजा इन्होंने। दरअसल इनका मामला जो है वो एडवांस टैक्स के Calculation से है और ये इनकी आमदनी जो होती है गौरी, वो होती है शेयर से, शेयर में खरीद फरोख्त करते हैं। इनका कहना है कि शेयर बाजार से जो हम शेयर की खरीद बिक्री करते हैं तो उसमें एडवांस टैक्स का Calculation कैसे करें, क्योंकि स्क्रिप्ट वाइज डिटेल तो वहाँ होती नहीं है।
देखिए विशाल जी, जब आप अपनी रिटर्न भरने बैठेंगे तो आपके पास दो ऑप्शंस हैं, या तो आप कोई प्रोफेशनल से भरवाएंगे, वो किसी सॉफ्टवेयर से भरेंगे, तो उस सॉफ्टवेयर में तो आप एक एक डिटेल डालते हैं। अब बात करते हैं रिटर्न की, जो आप खुद भर रहे हैं, ऑनलाइन आप भर रहे हैं, तो उसमें भी जब आप रिटर्न भरते हैं तो आप देखेंगे उसमें एक कॉलम होता है जिसमें आपको जो कैपिटल गेन की डिटेल है वो आपको क्वार्टर वाइज देनी होती है, तो वो आपका उस क्वार्टर के हिसाब से आपका एडवांस टैक्स कैलकुलेट होगा। तो ऐसा नहीं होगा कि आपका आपने एक फिगर डाल दी कैपिटल गेन की और उस पर पूरे साल का आपको इंटरेस्ट लग गया क्योंकि आपका डिले हो गया पेमेंट, आपकी Calculation गलत हो गई, तो ऐसा नहीं होगा। आप वो क्वार्टर जो डिटेल क्वार्टर वाइज मांगी गई है उसको ठीक से भरेंगे तो वो उसी हिसाब से कैलकुलेट करेगा जिस हिसाब से उसको कैलकुलेट करना चाहिए।
ये थोड़ा सा टेक्निकल हो जाता है ऐसे केस में, नहीं?
नहीं, ऐसा नहीं, नहीं ऐसा नहीं है। देखिए, आप जब रिटर्न देखेंगे बहुत इजीली आपको दिख जाएगा कि उसमें से चार कॉलम बने हुए हैं कि ये तीन महीने इसके, तीन महीने इसके, तीन महीने इसके, से चार क्वार्टर आपको दिख जाएंगे।
हाँ, हाँ।
तो आप अपना कैपिटल गेन खुद से देख सकते हैं कि आपको कौन से क्वार्टर में कैपिटल गेन हुआ है, आप उसको उसमें डाल दीजिए, इतनी दिक्कत वाली बात नहीं है। आप जब फॉर्म को ध्यान से देखेंगे तो आप खुद ही समझ जाएंगे कि आप इसको आराम से कर सकते हैं।
बिल्कुल विशाल जी, इसका इस तरीके से आप एडवांस टैक्स का Calculation करें जैसा कि गौरी ने बताया। फिर भी कोई दिक्कत हो तो आप हमें लिखिएगा tax at money control dot com पर, और अगली बार आपसे सीधी हम बातचीत भी करेंगे। आप अपना मोबाइल नंबर इसमें दीजिएगा और फिर टैक्स गुरु से आपकी बातचीत कराएंगे। चलते हैं जीएस आनंद जी के पास दिल्ली, जो कि काफ़ी थोड़ी देर हमने उनको फ़ोन पे इंतजार भी कराया है। जीएस आनंद साहब नमस्कार,
नमस्कार सर।
कैसे हैं आप?
बस सर बढ़िया सर।
बताएं क्या उलझन है आपकी?
सर मेरे को सर एक छोटा सा क्वेश्चन ये पता करना था, मैंने GST ले रखा है, GST मेरा कपड़ों का, कपड़ों की ट्रेडिंग का काम है।
अच्छा। अच्छा।
अब कप उसमें लॉस होने की वजह से मैं GST सरेंडर करना चाहता हूँ, बट मेरे सीए मुझे बोल रहे हैं कि आप GST सरेंडर नहीं कर सकते जब तक उसमें आपका इनपुट पड़ा है, आप पहले उस इनपुट को यूज़ करें।
अच्छा। हाँ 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 हाँ।
तो क्या ये सच है सर कि पहले मुझे वो इनपुट फिनिश करना पड़ेगा जो टैक्स का मेरे पास GST का पड़ा हुआ है, या मैं सरेंडर सरेंडर कर सकता हूँ?
सबसे सबसे पहले तो सबसे पहले ये तो सबसे पहले तो ये बताएं आनंद जी, लॉस क्यों हुआ? बाहर की वजह से कि आपकी तरफ से कोई गलती हो गई? तो कपड़ों का कारोबार तो काफ़ी अच्छा, कोरोना की वजह से।
सर थोड़ा कोरोना की वजह से भी वो था और फिर जिनके पास पेमेंट की वहाँ से पेमेंट वापस आ नहीं पाई।
अच्छा अच्छा, तो अभी कपड़ों का कारोबार ठंडा पड़ा हुआ है।
हाँ सर तो इस चक्कर में अब वो बंद कर दिया है।
अच्छा।
अब पिछले चार पाँच करीबन छः एक महीने से ज़ीरो ज़ीरो की GST भर रहे हैं।
हाँ हाँ।
ना वो सरेंडर करने दे रहे हैं ना इसका इनपुट का कुछ बता रहे हैं कि कैसे मैं इस इनपुट को यूज़ करूँ।
तो आप कपड़े क्या स्टिच करते थे और फिर इसको मार्केट में बेचते थे?
नहीं सर ट्रेडिंग का काम था सर ट्रेडिंग का।
ट्रेडिंग का काम काम था। अच्छा तो क्या किया जिनके तो बड़ा दुखद है
हाँ जी।
देखिए नहीं लक्ष्मण, ऐसे काफ़ी केसेस सामने आए, स्पेशली कोरोना में जैसे उन्होंने कहा, तो ऐसा तो बहुत कॉमन केस है, ये हुआ है।
कि कारोबार चल नहीं पाया कोरोना
तो इस केस में देखिए आपके पास जो स्टॉक पड़ा है, अब आप उस स्टॉक का क्या करेंगे? या तो आप उसको बेचेंगे, अब बेच तो आ, बेचने का ऑप्शन होता तो आपका बिजनेस कंटिन्यू होता, वो आपके पास नहीं है तो आप उसको स्क्रैप करेंगे। तो जब आप उसको स्क्रैप करेंगे उसके ऊपर भी GST की इम्प्लीकेशन है, तो उस स्क्रैप करने के बाद जो आपका इनपुट है वो यूटिलाइज हो जाएगा। और जो आपके सीए कह रहे हैं वो बिल्कुल ठीक है कि आपको जो इनपुट है उसको पहले ज़ीरो करना है, तो आप इसको स्क्रैप कर दीजिए, इनपुट को आप ज़ीरो कर दीजिए, उसके बाद आप इसकी सरेंडर की एप्लीकेशन डाल दीजिए।
अच्छा मान लिया जिनके पास कुछ स्टॉक ना पड़ा हो तो क्या करेंगे?
देखिए अगर स्टॉक नहीं है इसका मतलब इनपुट भी नहीं होगा, क्योंकि इनपुट कहाँ से आया होगा।
आनंद जी क्या है मामला ये? स्टॉक है?
सर इनपुट तो पड़ा हुआ है स्टॉक जो था वो स्क्रैप में बेच दिया लॉट की लॉट।
हाँ। अच्छा स्क्रैप में
तो उसके बाद मेरे पास input near about forty forty five thousand का इनपुट पड़ा है।
अच्छा स्क्रैप आपने बेच दिया उसको।
अब जो स्क्रैप करके बेच दिया सामान। अब जो उस टाइम बिल काटा वो स्क्रैप के हिसाब से बिल काट दिया।
हम्म हम्म हम्म।
अब उसके बावजूद इनपुट पड़ा है वो कह रहे हैं पहले इसको डिस्पोज करो। अब वो कैसे करूँ सर मेरे पास तो सामान है ही नहीं। तो मैं कैसे किस चीज़ का बिल काटूँ पर्ची?
तो बड़ा बड़ा मुश्किल है ये तो किस चीज़ का बिल काटेंगे तो।
नहीं देखिए स्क्रैप पे आपको फिर या तो Calculation में कोई गलती हुई है, क्योंकि देखिए जब आप आ, आपका इतना इनपुट खड़ा है और आपका स्टॉक ख़त्म हो चुका है तो आ, थोड़ा सा कहीं ना कहीं मिसमैच हुआ है, या तो स्क्रैप भी आपने, क्योंकि जब आप बेच रहे हैं तो कुछ तो वैल्यू आपको कपड़े की मिली होगी, ऐसा तो है नहीं कि आपने रद्दी में बेचा होगा। तो कोई या तो आप एक बार Calculation चेक कीजिए, हो सकता है अभी आपकी जो, क्योंकि सितंबर तक आप जो है अपनी रिटर्न में चेंजेस कर सकते हैं, तो आप उसमें अगर आपकी कोई अमेंडमेंट है कुछ है वो आपको Calculation एक बार देखनी पड़ेगी और वो अमेंडमेंट फाइल करके आप उसको ज़ीरो कर सकते हैं।
हम।